Hello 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 everyone, welcome to our channel let's practice together. और आज जो है कुछ स्पेशल लेकर के आया हूँ ताकि आपको जो समझाने में बड़ा ही मजा आएगा मुझे, ठीक है? तो अंत तक बने रहिएगा देखने के लिए। तो आज का जो क्वेश्चन है वो है कि find the sum of last n nodes of the link list. Question में क्या बोल रहा है कि आपको एक Linked List दिया गया है और एक इंटीजर दिया गया एन। आपको जितने इंटीजर दिए गए ना उतने सारे नोड को सम करके आपको उसको वैल्यू रिटर्न करना है। बस कैच ये है कि वो जो नोड्स है वो लास्ट से उतने होने चाहिए, ना कि स्टार्टिंग से। अब देखो मैथ में हमने कितना अच्छा फॉर्मूला पढ़ा है ना कि अगर हमें किसी का भी पोजीशन पता हो लास्ट से तो मैं बोल सकता हूँ कि मैं इजीली कैलकुलेट कर लूंगा स्टार्टिंग से पोजीशन अगर मुझे टोटल लेंथ पता है। अगर मुझे पता है कि कितने सारे बच्चे एक लाइन में खड़े हैं तो अगर किसी का पोजीशन लास्ट से थर्ड है तो स्टार्टिंग से कितना होगा मैं बता सकता हूँ आपको। तो बस यहाँ पे वही करना है। तो पहला अप्रोच क्या होगा कि मैं जो हूँ लेंथ कैलकुलेट करूंगा Linked List का। तो यहाँ पर कितना है, सिक्स है, यानी कि एक लूप लगा लेता हूं और मैं इसका लेंथ टोटल कैलकुलेट कर लेता हूं। तो जो गिवन एग्जांपल है उसमें है टोटल लेंथ सिक्स, बहुत बढ़िया। अब एन क्या है, एन बता रहा है कि लास्ट से कितना है, तो लास्ट से थ्री है, तो स्टार्टिंग से कितना होगा वो कैसे निकालेंगे। तो उसके लिए एक फॉर्मूला आता है हमारे पास कि start will be equals to length minus n plus one, where n is the last से पोजीशन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, six minus three plus one which is nothing but four. तो मैं बोल सकता हूँ कि स्टार्टिंग से जो फोर्थ नोड है वहां से हमें स्टार्ट करना है समेशन, तभी तो मेरा लास्ट एन नोड का समेशन मिल जाएगा। कितना इजी है ना। तो हम लोग ये फॉर्मूला लगा करके स्टार्ट कर सकते हैं कि हाँ फोर्थ इंडेक्स से मेरा स्टार्ट होगा ऐड करना। तो हम लोग एक सिंपल लूप चलाएंगे जहां पे हम लोग लेंथ कैलकुलेट कर लिए, दूसरा लूप चलाएंगे जहां पे हम लोग एक इटरेटर रखेंगे, आई से इक्वल टू वन से स्टार्ट कर सकते हैं और जैसे ही वन मेरा फोर के बराबर आ जाएगा वहां से हम लोग सम करना शुरू कर देंगे। अगर हम इसको विजुलाइज करके दिखाएं तो देखो मैंने आपके लिए कितना बढ़िया चीज बनाया कि आप यहाँ पे विजुलाइज कर सकते हो। यहाँ पे सारे Linked List को दे दो कॉमा सेपरेट करके, तो यहाँ पे कितना हो गया लेंथ मेरा, यहाँ पे लेंथ हो गया मेरा सेवन, और मैं बोलूँ लास्ट तीन नोड को कैलकुलेट करना है तो सबसे पहला मेरा काम क्या रहेगा, ये सेवन कैलकुलेट करेगा और स्टार्टिंग से कितना हो जाएगा सेवन माइनस थ्री यानी कि फोर, तो स्टार्टिंग के फोर एलिमेंट को छोड़ करके वो सम करना शुरू करेगा, यानी कि सम मेरा कहाँ से स्टार्ट होगा, फाइव से स्टार्ट होगा, प्लस एट प्लस नाइन, और वही मेरा आंसर आएगा ट्वेंटी टू। तो बस यही तो था मेरा पहला अप्रोच। I think इसका कोड आप इजीली लिख सकते हो। लेकिन हम लोग जो आज दूसरा अप्रोच सीखेंगे, हम लोग क्या देखेंगे कि कैसे हम लोग फास्ट पॉइंटर और स्लो पॉइंटर की मदद से इस क्वेश्चन को बना सकते हैं। अब देखो फास्ट पॉइंटर और स्लो पॉइंटर क्या करेगा, एक ही बार में बिना लेंथ कैलकुलेट किए इस समेशन को कंप्लीट कर देगा। यानी कि हम लोग कहाँ रखेंगे एक फास्ट पॉइंटर। देखो इसका भी मैं सीधा विजुलाइज करके दिखाता हूं, अगर आपको नहीं समझ में आएगा ना फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। जैसे कि सेम एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं और लास्ट का तीन लूंगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग फास्ट पॉइंटर को स्टार्टिंग से रखेंगे, यानी कि सबसे पहले थ्री नोड जो है वो स्टार्टिंग से हम लोग सम में ऐड करेंगे, यानी कि तीन को ऐड कर दिए, फिर थ्री प्लस फोर हमारा क्या ऐड हो जाएगा, टोटल हो जाएगा सेवन, और उसके बाद नेक्स्ट नोड सिक्स उसको भी हम लोग ऐड कर लेंगे सेवन में, यानी कि हम लोगों के पास सम आ गया थर्टीन। लेकिन ये ध्यान रखना ये स्टार्टिंग के एन नोड्स है। तो उसके बाद हमारा काम आता है स्लो पॉइंटर का। हम लोग क्या करेंगे, देखो पहला पॉइंटर स्लो अभी भी कहाँ है, थ्री पे स्टार्ट होगा, लेकिन फास्ट ऑलरेडी सेवन पे पहुंच चुका है। तो जैसे जैसे स्लो मिलेगा ना उसको हम लोग सम से डिलीट करते हुए चलेंगे और फास्ट को हम लोग ऐड करते हुए चलेंगे। यानी कि अब मेरा सम हो गया टेन, मैंने किसको किया, सेवन को ऐड किया, फाइव को ऐड किया, फोर को डिलीट किया, ठीक है? फिर नेक्स्ट कहाँ जाएगा? स्लो जाएगा सिक्स पे, फास्ट जाएगा एट पे, तो सिक्स को मैंने डिलीट किया, एट को मैंने ऐड किया। फिर कहाँ जाएगा? नाइन पे जाएगा और सेवन पे जाएगा। तो मैंने नाइन को ऐड करूंगा और सेवन को डिलीट करूंगा, तो देखो जो ग्रीन है वो बता रहा है कि लास्ट तीन नोड हम लोगों को मिल चुका है, इसलिए हमारा सम क्या आएगा? ट्वेंटी टू, और हमारा एग्जैक्टली सेम आंसर आ रहा है। समझ में आया हमने क्या किया? देखो बढ़िया से समझो। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक फास्ट पॉइंटर रखेंगे जो कि स्टार्टिंग के एन इंडेक्स को ऐड कर लेगा। क्यों ऐसा किए? क्योंकि हमें पता है कि स्लो और फास्ट अगर मैं दो पॉइंटर रख रहा हूं तो जब दूसरी बार लूप चलेगा ना तो स्लो स्टार्टिंग से ही चलेगा, लेकिन fast already N nodes ahead रहेंगे। क्योंकि हम लोगों ने देखा था कि सेकंड टाइम सेवन से स्टार्ट हो रहा था मेरा फास्ट पॉइंटर और स्लो पॉइंटर कहाँ थ्री से स्टार्ट हो रहा था। यानी कि जब तक स्लो पॉइंटर आगे बढ़ता जाएगा मेरा फास्ट पॉइंटर एंड तक पहुंच जाएगा, और जैसे ही फास्ट पॉइंटर एंड हो गया तो स्लो पॉइंटर क्या करेगा, आगे के जितने सारे एलिमिनेट कर देंगे नोड्स जो हम लोगों को सम नहीं करने थे उन लोगों को, तो जो भी मेरा ग्रीन पार्ट में आएगा वही तो मेरा वैल्यू है, समझे? तो एक बार मैं कोड लिखता हूं और कोड लिखने के बाद हम लोग फिर से ये ड्राई रन करके देखेंगे और आपको इजीली समझ में आ जाएगा। तो मैं क्या बोल रहा हूं यहाँ पे वो देखो, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक पॉइंटर लेंगे फास्ट और एक पॉइंटर लेंगे स्लो। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ node pointer, node pointer fast ले लिया मैंने, जो कि नथिंग बट हेड के बराबर है, ठीक है। उसी तरह हम लोग क्या करेंगे, एक स्लो पॉइंटर ले लेंगे, स्लो भी क्या है, हेड के बराबर है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक सम लेंगे, क्योंकि हम लोग को पता है कि हम लोग को समेशन ही रिटर्न करना है। हम लोग बोल रहे हैं जब तक मेरे पास n है, यानी कि मैं n minus minus करता हूं और इस n का यूज सिर्फ एक ही बार कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग को स्टार्टिंग के n nodes को सम कर देना है, एंड मेरा फास्ट जो है नॉट इक्वल टू नल है, बस इतना ही करेंगे हम लोग। तो सम क्या करेंगे, sum will be nothing but fast का डेटा, क्योंकि हम लोग को यहाँ पे स्ट्रक्चर में दिया गया है कि हमारे पास डेटा पार्ट है। अगर मैं यहाँ पे ओपन करके दिखाऊं तो हम लोगों को दिखेगा कि यहाँ पे स्ट्रक्चर में क्या है, डेटा पार्ट है, और नेक्स्ट पार्ट है एड्रेस के लिए। बढ़िया, तो हम लोगों ने क्या किया, इसको ऐड कर लिया यहाँ पे, और fast will be what, nothing but fast का नेक्स्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ तक। अब हम लोग बोल रहे थे जब दूसरा लूप चलाएंगे, जो हम लोगों ने देखा था विजुअलाइजेशन में नीचे वाले Linked List में, तब हम लोग कहाँ से चलाएंगे, फास्ट से चलाएंगे, क्योंकि फास्ट जो है अब मेरा उस N nodes को, स्टार्टिंग के N nodes को स्किप कर चुका है। तो हम बोलेंगे कि क्या सम में आप ऐड कर दो फास्ट के डेटा को, अभी जहां पे भी मेरा फास्ट है उसको ऐड कर दो सम में, लेकिन जब स्लो पॉइंटर की बारी आएगी ना तो सम में से सब्ट्रैक्ट कर देना आप किसको, स्लो के डेटा को, क्योंकि अब जो है स्लो स्टार्ट हो रहा है, तो स्लो को भी मूव करेंगे और फास्ट को भी मूव करेंगे। Slow will be what, slow का next, and fast will be what, fast का नेक्स्ट। बस इतना सा ही हमारा प्रॉब्लम है। अगर आपने इसको समझ लिया तो फिर ये प्रॉब्लम बहुत ही इजीली सॉल्व हो जाएगा। और इसलिए मैंने आपके लिए विजुअलाइजर बनाया ताकि आप देख सको कि कैसे स्लो और फास्ट मूव करता है आपस में। तो बस इतना सा ही था हमारा कोड। अगर हम लोग कंपाइल एंड रन करें तो देखो हमारा आंसर आ जाएगा। और घबराने की बात नहीं है, इसके बाद हम लोग दो तीन और ड्राई रन करके देखेंगे। तो यह है मेरा 17, बिल्कुल सही, and let's submit the code.
तो बहुत ही ईजी प्रॉब्लम था, बस अगर हम लोग फास्टर स्लो से बनाएंगे तो और भी आसानी से बना सकते हैं ऑप्टिमाइज करके। अदरवाइज आपको बेसिक मेथड मैंने बता ही दिया कि आप लेंथ कैलकुलेट कर लो और स्टार्टिंग से लेंथ माइनस एन करना, that will be from the starting. तो फिर से सेकंड लूप चलाना स्टार्टिंग से, और जैसे ही मेरा इंडेक्स बराबर आ जाएगा एन के, मतलब जो भी मैंने कैलकुलेट किया वहां से आप सम कर लो, ठीक है। अदरवाइज जो मेरा सेकंड अप्रोच क्या था उसको हम लोग फिर से विजुअलाइज कर लेते हैं। अगर हम लोग दूसरा एग्जाम्पल ले, मान लो मैं एग्जाम्पल लेता हूँ one comma two comma three comma four comma five, पांच ही एलिमेंट का, और लास्ट के सिर्फ दो को सम करना है। तो हम लोग क्या कर रहे थे, सबसे पहले स्टार्टिंग के दो को ऐड कर रहे थे। रुको मैं यहाँ पे रीसेट कर देता हूँ इसको, one comma two comma three comma four comma five and starting will be two, ताकि कुछ भी रहे नहीं। तो बिल्कुल स्टार्टिंग के वन और टू को हम लोग सम करके रख लेंगे अपने समेशन में, यानी कि मेरा जो सम होगा वन होगा प्लस टू जब हम लोग नेक्स्ट पे जाएंगे, यानी कि टोटल हमारा थ्री आएगा यहाँ पर। तो देखो थ्री आ रहा है सम का वैल्यू, बहुत बढ़िया। तो अब जो मेरा स्लो पॉइंटर स्टार्ट होगा वो होगा वन से, लेकिन फास्ट पॉइंटर स्टार्ट होगा थ्री से। देख रहा है यहाँ पे एक होगा वन से स्टार्ट और एक होगा थ्री से स्टार्ट, क्योंकि हम लोगों को क्या करना है, दो पॉइंटर के साथ चलना है। अब जैसे ही वन टू के पास जाएगा, थ्री फोर के पास जाएगा, तो वन को हम लोग रिमूव करेंगे सम से, थ्री को ऐड करेंगे, ठीक है। टू हमारा क्या हो गया, रिमूव हो गया, फोर हमारा ऐड हो गया। तो अभी मेरा सम सेवन चल रहा है, लेकिन जैसे ही नेक्स्ट में जाएंगे तो थ्री को भी रिमूव करेंगे और फाइव को ऐड करेंगे, और इसी के साथ मेरा Linked List पूरा हो गया। That's why nine will be my answer. इसलिए हमारा सम क्या आ गया, यहाँ तक नाइन आ गया और हमारा फाइनल रिजल्ट भी नाइन आ गया। तो I hope आपको समझ में आया। और अगर ये विजुअलाइजर का कोड चाहिए ना आपको, तो आप बस मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हो, या फिर आप लिंक्डइन पे सीधा मुझसे कनेक्ट होकर ये मांग सकते हो, ठीक है। तो बस यही था आज का कोड। I hope आपको समझ में आया होगा और इजीली विजुअलाइज कर चुके होंगे कि हम लोगों ने कैसा अप्रोच बनाया। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप उसे कमेंट में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए good bye, stay blessed, stay safe and keep coding.